नमस्ते दोस्तों, मैं Suman sharma आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Suman Education hub में। एक कमेंट्स मैंने रिसीव किया था आस्था जी का, सबसे पहले मैंने thanks करना चाहती हूँ। कमेंट्स करने के लिए कमेंट्स उनका ये था, जब भी वो पीएफ डिडक्शन की एंट्री पास करती हैं एंड पीएफ पेमेंट की एंट्री पास करती हैं तो उनके एंट्रीज में राउंड ऑफ का डिफरेंस आता है। तो उनका कमेंट्स ये था एंड उनकी क्वारी ये थी कि कैसे उस एंट्री को एडजस्ट किया जाए, जो राउंड ऑफ का डिफरेंस आता है उसको कैसे एडजस्ट किया जाए। आज का जो टॉपिक है एंड आज का जो डिस्कशन है वो इसी टॉपिक पे होने वाला है कि कैसे आपको ऑटो राउंड अप जो है वो सेट करना है एंड कैसे उसको सेटअप करना है सो that आपके इनवाइस में ऑटो एडजस्टमेंट हो जाए एंड राउंड ऑफ जो है वो हो जाए एंड आपका जो डिफरेंसेस है वो नहीं आए। देखिए, जब भी आप सेल इनवाइस करते हैं या फिर परचेज इनवाइस करते हैं या फिर किसी भी टाइप की इनवाइस एंट्री करते हैं तो वहाँ पे देखिए वैल्यू में आपको पैसे का डिफरेंस होता है। तो पैसे के डिफरेंस को इक्वल करने के लिए, एडजस्ट करने के लिए हम एक लेजर क्रिएट करते हैं राउंड ऑफ का। एंड राउंड ऑफ थ्री टाइप्स के होते हैं, आगे मैं वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, एक्सप्लेन करने वाली हूँ। तो जब भी किसी भी इनवाइस में डिफरेंसेस आता है तो हम राउंड ऑफ का लेजर यूज़ करते हैं एंड राउंड ऑफ का लेजर यूज़ करके हम अपने जो इनवाइस को है उसको राउंड ऑफ करते हैं एंड उसका फिगर जो है वो राउंड में करते हैं। तो कैसे करना है वो मैं आपको बताने वाली हूँ, स्टेप बाय स्टेप बताऊँगी, डिटेल में मैं आपको बताने वाली हूँ, तो आपकी सारी कन्फ्यूज़न दूर हो जाएगी। चाहे कोई भी इनवाइस हो आप राउंड ऑफ कर सकते हैं एंड आपका जो वैल्यू है उसको आप राउंड में कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करने से पहले वीडियो आप सभी लोग से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी, आप मेरे चैनल को लाइक कर दीजिए। अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल को वॉच कर रहे हैं एंड न्यू व्यूअर हैं तो आप मेरे चैनल को लाइक कर दीजिए एंड मेरे चैनल को जितना हो सकता है उतना आप शेयर कीजिए। आप मेरे चैनल को अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कर सकते हैं, अपने अराउंड पीपल में शेयर कर सकते हैं एंड उन सभी लोगों को शेयर कर सकते हैं जो Tally Prime सीखना चाहते हैं एंड अकाउंट्स का वर्क सीखने में इंटरेस्टेड हैं, उन सभी लोगों को आप मेरे चैनल को शेयर कर सकते हैं। वीडियो के राइट हैंड साइड पे आप छोटा सा रेड कलर का सब्सक्राइब बटन देख सकते हैं, उसको प्रेस करके, उसको हिट करके आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड मुझे सपोर्ट कीजिए। साथ ही बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा, इससे इन फ्यूचर जो भी वीडियोस मैं अपलोड करूंगी उसकी नोटिफिकेशन आपको साथ के साथ मिलती रहेगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं एंड देखते हैं कि कैसे हमें राउंड ऑफ का सेटिंग करना है एंड कैसे सेटअप करना है।
चलिए हम सबसे पहले डिस्कस करते हैं कि राउंडिंग मेथड्स किसे कहते हैं। Basically rounding methods three types के होते हैं, downward methods, normal methods and upward methods. तो ये थ्री टाइप्स के राउंडिंग मेथड्स होते हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि डाउनवर्ड राउंडिंग मेथड किसे कहते हैं। देखिए इसमें क्या होता है, जो आपका इनवॉइस का वैल्यू होता है उसमें जो पैसे में जो वैल्यू होता है, पैसा कुछ भी हो सकता है, टेन पैसे, ट्वेंटी पैसे, फिफ्टी पैसे, सेवेंटी फाइव पैसे, पैसा डजेंट मैटर, जितना भी पैसा होगा वो उसको माइनस कर देगा और जो आपका इनवाइस वैल्यू है उसको वो डाउन कर देगा। तो उसी को हम इजी लैंग्वेज में अगर समझें तो डाउनवर्ड मेथड उसी को कहते हैं। जो आपके इनवाइस के वैल्यू को डाउन कर दे उसी को हम डाउनवर्ड मेथड कहते हैं। चलिए एक एग्जांपल से समझ लेते हैं। यहाँ पे देखिए, सपोज कीजिए आपके इनवाइस का वैल्यू है वन थाउजेंड एटी फाइव पैसे, तो यहाँ पे देखिए एटी फाइव पैसे इसने माइनस कर दिया है और जो आपका इनवाइस वैल्यू है वन थाउजेंड एटी फाइव पैसे, तो यहाँ पे इसने राउंड करके वन थाउजेंड रुपीज़ में कन्वर्ट कर दिया है। एक और एग्जांपल से समझ लेते हैं। यहाँ पे देखिए फिफ्टी थाउजेंड टेन पैसे है इनवाइस की वैल्यू, तो यहाँ पे टेन पैसे इसने माइनस कर दिए हैं एंड फिफ्टी थाउजेंड टेन पैसे को कन्वर्ट करके इसने फिफ्टी थाउजेंड में कर दिया है। तो यहाँ पे देखिए जो पैसे की अमाउंट होती है वो मैटर नहीं करती है, टेन पैसे है, सेवेंटी फाइव पैसे है या फिर ट्वेंटी फाइव पैसे है या फिर वन पैसे है, जितने भी पैसे में अमाउंट होगा वो उसको माइनस करेगा एंड माइनस करके आपका जो इनवाइस का वैल्यू है वो डाउन कर देगा, वो कम कर देगा। उसी को हम डाउनवर्ड मेथड कहते हैं। सेकेंड हम देख लेते हैं नॉर्मल मेथड। तो नॉर्मल मेथड को हम समझ लेते हैं। मैक्सिमम बेसिकली इसी को यूज़ किया जाता है नॉर्मल मेथड को। देखिए नॉर्मल मेथड का बेसिक सा फंडा ये होता है, इसमें जो अमाउंट होती है पैसे वाली, अगर लेस देन फिफ्टी पैसे होते हैं तो उसमें माइनस कर देता है आपके पैसे को, अगर मोर देन फिफ्टी पैसा होता है तो उसको वन रुपीज़ में ये कन्वर्ट कर देता है। लेट सपोज़ कि अगर आपका, अ, इनवाइस का जो वैल्यू है फिफ्टी वन पैसे है तो वो इसको वन रुपीज़ में कन्वर्ट कर देगा। अगर आपका जो इनवाइस का अमाउंट है लेस देन फिफ्टी यानी कि फोर्टी नाइन पैसे हैं तो उसको वो फोर्टी नाइन को माइनस कर देगा। Let's take an example. Example से हम समझ लेते हैं वन थाउजेंड एटी फाइव पैसे ये इनवाइस की वैल्यू है, तो एटी फाइव पैसे में देखिए यहाँ पे प्लस इसने किया है फिफ्टी पैसे, क्यों? क्योंकि यहाँ पे मोर देन फिफ्टी पैसे है वैल्यू, इसीलिए इसको कन्वर्ट कर दिया है इसने वन रुपीज़ में और इनवाइस का वैल्यू वन थाउजेंड वन रुपीज़ हो गया है। सेकेंड हम एग्जांपल देख लेते हैं फिफ्टी थाउजेंड टेन पैसे, यहाँ पे देखिए टेन पैसे हैं यानी कि लेस देन फिफ्टी पैसे है, तो यहाँ पे इसने माइनस कर दिया है टेन पैसे को और फिफ्टी थाउजेंड टेन पैसे की वैल्यू को कन्वर्ट करके फिफ्टी थाउजेंड कर दिया है। तो बेसिकली इसमें क्या होता है, अगर आपका जो इनवाइस का वैल्यू में पैसे का अमाउंट लेस देन फिफ्टी पैसे है तो वहाँ पे वो माइनस कर देगा एंड मोर देन फिफ्टी पैसे हैं तो नॉर्मल मेथड में क्या होता है वो उसको प्लस कर देता है। तो जो नॉर्मल मेथड होता है इसलिए इसका जो नाम से ही ये साउंड हो रहा है कि क्यों ये नॉर्मल है, तो इसमें ना हमें नुकसान होता है ना फ़ायदा होता है, इसीलिए इसे नॉर्मल मेथड कहते हैं। अब थर्ड वाला हम डिस्कस कर लेते हैं अपवर्ड मेथड। अपवर्ड मेथड किसे कहते हैं? देखिए इस मेथड में आपके इनवाइस वैल्यू में जो पैसे वाली वैल्यू होती है वो या फिर वन पैसा हो, टेन पैसा हो, थर्टी पैसा हो या फिर नाइन्टी नाइन पैसा हो, इस मेथड में क्या होता है आपके पैसे को रुपीज़ में ये कन्वर्ट करता है। पैसे की जो अमाउंट होती है वो मैटर नहीं करती है। लेट्स टेक एन एग्जांपल। यहाँ पे देखिए वन थाउजेंड एटी फाइव पैसे इनवाइस की वैल्यू है, तो इसने प्लस फिफ्टीन पैसे कर लिया है, एटी फाइव पैसे में फिफ्टीन पैसे प्लस करके इनवाइस की जो वैल्यू है वन थाउजेंड वन रुपीज़ कर दिया है, अप कर दिया है वैल्यू को। सेकेंड एग्जाम्पल देख लेते हैं, फिफ्टी थाउजेंड टेन पैसे। तो देखिए यहाँ पे टेन पैसे हैं, तो यहाँ पे इसने प्लस नाइन्टी पैसे कर दिया है एंड वन रुपीज़ में कन्वर्ट करके इनवाइस की वैल्यू थी फिफ्टी थाउजेंड टेन पैसे से कन्वर्ट करके फिफ्टी थाउजेंड वन रुपीज़ इसने कन्वर्ट कर दिया। तो अपवर्ड मेथड में ये होता है कि आपके वैल्यू को अप लेके जाता है। डाउनवर्ड मेथड में देखिए आपका जो इनवाइस वैल्यू होता है पैसे को वो डाउन करता है। एंड नॉर्मल मेथड में अगर आपका इनवाइस वैल्यू जो है मोर देन फिफ्टी है तो प्लस करता है, लेस देन फिफ्टी है तो माइनस करता है। एंड अपवर्ड मेथड जो है इसमें देखिए आपका पैसा कितना भी हो ये आपके इनवाइस वैल्यू को अप लेके जाता है। तो यहाँ पे हमने इन तीनों की मीनिंग ब्रीफ में समझ ली कि डाउनवर्ड मेथड किसे कहते हैं, नॉर्मल मेथड किसे कहते हैं एंड अपवर्ड मेथड किसे कहते हैं। तो चलिए अब हम चल के देखते हैं, Tally Prime ओपन करेंगे एंड Tally Prime में हम देखते हैं कि कैसे हमें इसको, इसकी ट्रीटमेंट कैसे करनी है और इसको कैसे हमें प्रैक्टिकली करके देखना है कि कैसा इसका इम्पैक्ट पड़ता है इनवाइसेस के ऊपर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Tally Prime मैंने ओपन कर लिया है, यहीं से आपको we press करना है। देखिए सेल्स इनवाइस पे सबसे पहले हम अप्लाई करके देखते हैं। डेट चेंज कर लीजिए जिस डेट में आप सेल इनवाइस बना रहे हैं। उसके बाद देखिए पार्टी नेम आपको सेलेक्ट कर लेना है। पार्टी नेम सेलेक्ट करने के बाद डिस्पैच डिटेल आपको शो होगी, सारी फिल आउट कर लीजिए अपने अकॉर्डिंग। एंड पार्टी की डिटेल आपको यहाँ पे शो होगी जिस पार्टी का आप इनवाइस बना रहे हैं। उसके बाद देखिए सेल्स लेजर, तो ये आईजीएसटी पार्टी है हमारी, इंट्रागेटेड पार्टी है, इसलिए हम इस पर सेल्स आईजीएसटी अप्लाई करेंगे। एंड नेम ऑफ आइटम, तो देखिए नेम ऑफ आइटम यहाँ पे आप एल्ट सी प्रेस करके क्रिएट भी कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे नेम ऑफ आइटम क्रिएट कर लेते हैं। अंडर में हम प्राइमरी रखेंगे एंड यूनिट्स हम पीसेस रखेंगे, जीएसटी एप्लीकेबल होगा। And set alter GST yes press करके डिस्क्रिप्शन एचएसएन अप्लाई कर दीजिए, टैक्सेबिलिटी में टैक्सेबल एंड जो भी जितना भी परसेंट इस पर जीएसटी अप्लाई हो रहा है आपके आइटम पे वो आप सेट कर लीजिए। एंड टाइप ऑफ सप्लाई में गुड्स, इस टाइप से आप अपना आइटम क्रिएट कर लेंगे। क्वांटिटी फिल आउट कर लीजिए जितनी क्वांटिटी का आप इनवाइस बना रहे हैं। तो देखिए मैं यहाँ पे क्वांटिटी मैंने दस रखा है एंड रेट मैं यहाँ पे रख रही हूँ ट्वेंटी थाउजेंड फिफ्टीन पैसे, क्योंकि हमें राउंड ऑफ का इफेक्ट दिखाना है इसलिए मैंने रेट पैसे में रखा है। एंड उसके बाद हम इस पर सेल आईजीएसटी अप्लाई करेंगे। तो एल्ट सी प्रेस करके आउटपुट आईजीएसटी का आप लेजर यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। अंडर हमें ड्यूटी एंड टैक्सेस में रखना है एंड टाइप ऑफ टैक्स में जीएसटी एंड टैक्स टाइप में यहाँ पे आईजीएसटी है इसलिए इंट्रागेटेड टैक्स रखेंगे। इस टाइप से आपको आउटपुट आईजीएसटी का लेजर क्रिएट कर लेना है। देखिए इस पर टैक्स अप्लाई हो चुका है। टोटल इनवाइस बनी है two lakh thirty six thousand one point seventy one पैसे की। तो यहाँ पे जो इनवाइस का वैल्यू है पैसे में है, तो हमें इसको राउंड ऑफ करने के लिए यहाँ यहीं से आपको एंटर प्रेस करके देखिए यहीं से आपको एल्ट सी प्रेस करके राउंड ऑफ का लेजर क्रिएट करना है, जिससे कि हम इनवाइस के वैल्यू को राउंड कर सकते हैं। तो आप लेजर का नाम टाइप कर लीजिए round off. Round off type करने के बाद अंडर देखिए हम इसको इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के रखेंगे। इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के अंडर में हम इसलिए रखेंगे क्योंकि जो राउंड ऑफ का लेजर है वो कंपनी के लिए अल्टीमेटली खर्चे के अंडर में आता है, इसलिए हम इसको इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के अंडर में रखेंगे। टाइप ऑफ लेजर में आपको इनवाइस राउंडिंग चूज़ करना है एंड उसके बाद देखिए राउंडिंग मेथड्स में आपको यहाँ पे थ्री ऑप्शंस मिलते हैं, downward rounding method, normal rounding method and upward rounding method. तो थ्री ऑप्शन है, आप अपने अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हैं, बट मैक्सिमम जो यूज़ होता है वो नॉर्मल राउंडिंग मेथड यूज़ होता है क्योंकि ये इक्वल होता है, तो इसलिए हम यहाँ पे चूज़ करने वाले हैं normal rounding method. Enter press करेंगे एंड उसके बाद देखिए नेक्स्ट ऑप्शन आपको शो होगा राउंडिंग लिमिट, तो यहाँ पे वन सेट कर लीजिए एंड एंटर प्रेस करके इस लेजर को आप एक्सेप्ट कर लीजिए। तो इस टाइप से हमें राउंडिंग ऑफ का लेजर क्रिएट कर लेना है। अब देखिए जैसे हमने एंटर प्रेस किया यहाँ पे ट्वेंटी वन पैसे प्लस हो गया एंड जो इनवाइस वैल्यू है two lakh thirty six thousand two rupees हो गई, जो कि पहले थी two lakh thirty six thousand one point seventy one पैसे। तो ऑटो इसमें यहाँ पे इसने पिक कर लिया, हमें यहाँ पे मैनुअली कैलकुलेट नहीं करना पड़ा। तो इस टाइप से देखिए मैं पैसे चेंज करके रेट चेंज कर रही हूँ, थर्टी थाउजेंड टेन पैसे किए हैं मैंने। तो देखिए यहाँ पे माइनस में अब एटीन पैसे माइनस में ले रहा है, तो इस टाइप से ऑटो कैलकुलेट होता है ये। तो अगर आपका जो पैसे का अमाउंट है लेस देन फिफ्टी है तो माइनस कर देगा, मोर देन फिफ्टी है तो ये प्लस कर लेगा। तो चलिए अब हम देख लेते हैं, हमने नॉर्मल मेथड देखा, अब सेकेंड वाला मेथड हम अप्लाई करके देख लेते हैं। तो वही इनवाइस हम अगेन ओपन कर लेंगे जो हमने जस्ट एंटर किया था। देखिए वो वाला इनवाइस ओपन हो चुका है एंड उसके बाद देखिए राउंड ऑफ के लेजर में जाएंगे, यहीं से आपको कंट्रोल प्लस एंटर प्रेस करना है, ये ओपन हो जाएगा। अब जो राउंडिंग मेथड है वो हम चेंज कर लेंगे, अब डाउनवर्ड हम देख रहे हैं करके देख लेते हैं डाउनवर्ड राउंडिंग मेथड का क्या इफेक्ट होता है। डाउनवर्ड मेथड का जो फंडा था वो ये था कि पैसा कितना भी हो माइनस कर देता है। तो आप इनवाइस वैल्यू देख सकते हैं एटीन पैसे में है, तो देखिए इसने माइनस कर दिया है एटीन पैसे को। अब चलिए मैं रेट चेंज करके आपको दिखाती हूँ इसका इफेक्ट क्या होता है। रेट हम यहाँ पे चेंज कर लेते हैं, लेट सपोज हम यहाँ पे रेट कर लेते हैं टेन थाउजेंड सिक्सटी सेवन पैसे कर लेते हैं हम यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे seventy plus twenty one, ninety one पैसे हो गया है, तो नाइन्टी वन पैसे को इसने माइनस कर दिया है, टोटल नाइन्टी वन पैसे को इसने माइनस कर दिया है। तो पैसे की अमाउंट कुछ भी हो, वन पैसे हो, नाइन्टी नाइन पैसे हो या फिर फिफ्टी पैसे हो, डजेंट मैटर। डाउनवर्ड मेथड में ये होता है कि कोई भी पैसा हो, कितना भी पैसा हो, माइनस कर लेता है। माइनस करके देखिए इसने राउंड में कर लिया है, one lakh eighty thousand seven rupees इसने इनवाइस की वैल्यू कर ली है। अब हम चेंज कर लेते हैं, अगेन हमें राउंड ऑफ पे कंट्रोल प्लस एंटर करना है एंड राउंडिंग मेथड में हम यहाँ पे अपवर्ड राउंडिंग मेथड कर लेंगे। अब देख लेते हैं कि अपवर्ड राउंडिंग मेथड का क्या इफेक्ट होता है। अपवर्ड राउंडिंग मेथड का बेसिक सा फंडा ये होता है, आपका जो इनवाइस वैल्यू, पैसे वाली वैल्यू जो है, वन पैसा है, नाइन्टी नाइन पैसा है, एटी पैसा है, एटी फाइव पैसा है, उस पैसे को वो वन रुपीज़ में कन्वर्ट करता है। पैसे की जो वैल्यू है डजेंट मैटर। अब देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं इसने पैसे को कन्वर्ट कर दिया है। 18 पैसा था, 82 पैसे करके इसने इनवॉइस की वैल्यू चेंज कर ली है। रेट चेंज करके देख लेते हैं इसका क्या इफेक्ट होता है। देखिए मैंने यहाँ पे रेट चेंज कर लिया है। रेट चेंज करने के बाद देखिए असेसेबल वैल्यू में 10 एंड जो टैक्स वाली अमाउंट है 2, 10 प्लस 2 12 पैसे, 12 पैसे में इसने देखिए 88 पैसे को प्लस कर लिया है। और आप देखेंगे कि यहाँ पे इनवॉइस की वैल्यू जो है वो इंक्रीज़ हो चुकी है। तो अपवर्ड राउंडिंग मेथड का यही इफेक्ट होता है, आपके इनवॉइस की वैल्यू को वो इंक्रीज़ कर देता है। अब चलिए हम यहीं पे नॉर्मल राउंडिंग मेथड में चेंज करके देखते हैं इसका क्या इफेक्ट होता है। तो आप यहाँ पे देखेंगे, देखिए टेन प्लस टू जो ट्वेल्व पैसे थे, तो नॉर्मल राउंडिंग मेथड क्या करता है, लेस देन फिफ्टी पैसे अगर होते हैं तो उसको माइनस कर देता है। तो यहाँ पे देखिए ट्वेल्व पैसे लेस देन फिफ्टी पैसे थे, इसलिए यहाँ पे इसने माइनस कर लिया। तो यहाँ पे हमने तीनों इफेक्ट को देखा कि डाउनवर्ड राउंडिंग मेथड का क्या इफेक्ट होता है एंड नॉर्मल राउंडिंग मेथड का क्या इफेक्ट होता है एंड अपवर्ड राउंडिंग मेथड का क्या इफेक्ट होता है। चलिए अब परचेस के इनवाइस में भी हम देख लेते हैं कि कैसे आपको परचेस की इनवाइस में राउंडिंग ऑफ को यूज़ करना है। देखिए परचेस इनवाइस हो, सेल इनवाइस हो या फिर आपका पेमेंट हो, कैश का हो, आप कहीं भी राउंड ऑफ का लेजर को जो है यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो परचेस का हम यूज़ कर रहे हैं, पार्टी का लेजर भी आप एल टी सी प्रेस करके क्रिएट कर सकते हैं। परचेस का जो लेजर होता है हम अंडर सन्ड्री क्रिएटर्स के रखते हैं, क्योंकि हमारी वो क्रिएटर्स होते हैं, इसलिए हम इसको सन्ड्री क्रिएटर्स के अंडर में रखते हैं। एंड उसके बाद देखिए एंटर प्रेस करेंगे, रिसिप्ट की डिटेल आप यहाँ फिल कर सकते हैं, पार्टी की डिटेल आपको यहाँ पे शो होंगी सारी। एंड then उसके बाद देखिए परचेस लेजर, तो एल टी सी प्रेस करके आपकी पार्टी अगर परचेस लोकल है तो लोकल क्रिएट कर लीजिए, इंटर स्टेट है तो इंटर स्टेट क्रिएट कर लीजिए। अंडर आपको परचेस अकाउंट में रखना है, इस टाइप से आपको क्रिएट कर लेना है। उसके बाद नेम ऑफ आइटम आप सेलेक्ट कर लीजिए जिस आइटम का आपने परचेस किया है। क्वांटिटी हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे जितनी क्वांटिटी हमने परचेस की है। रेट फिल कर लेंगे, पैसे में फिल करूँगी मैं तभी मैं आपको इफेक्ट दिखा पाऊँगी, इसलिए मैं पैसे में इसका जो रेट है वो सेट कर रही हूँ सो that मैं आपको इफेक्ट इसका शो कर सकूँ। एंड उसके बाद यहीं से आप एल टी सी प्रेस करके परचेज वाला लेजर है इसलिए हम यहाँ पे input I G S T and input C G S T का लेजर क्रिएट कर लेंगे। अंडर हम क्रिएट करेंगे ड्यूटी एंड टैक्सेस में एंड टैक्स टाइप में हमें यहाँ पे जी एस टी रखना है। टैक्स टाइप में सेंट्रल टैक्स, तो यहाँ पे देखिए एंटर प्रेस करते ही यहाँ पे टैक्स पिक हो गया है। अब इसके बाद नेक्स्ट हम लेजर क्रिएट करेंगे एस जी एस टी का, इनपुट एस जी एस टी का। अंडर हम रखेंगे सेम ड्यूटी एंड टैक्सेस के टाइप में रखेंगे G S T and tax type में हमें स्टेट टैक्स रखना है। टैक्स अप्लाई करने के बाद देखिए जो इनवाइस की वैल्यू है आप पैसे में देख सकते हैं। तो यहाँ पे हमें राउंड ऑफ करने के लिए राउंड ऑफ वाला लेजर यूज़ करेंगे। देखिए ऑटो पिक कर लिया है यहाँ पे माइनस थर्टी पैसे। सो इन दिस वे आप परचेस के इनवाइस पे भी अप्लाई कर सकते हो राउंड ऑफ को।
अगर आप देखना चाहते हैं कि बैलेंस शीट में आपका राउंड ऑफ कहाँ पे शो होता है तो गेटवे ऑफ टैली से बी प्रेस कीजिए एंड यहाँ पे देखिए प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में आपको आना है। Then उसके बाद इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के अंडर में आप आएंगे, देखिए राउंड ऑफ, इस पर एंटर प्रेस करेंगे तो आप जितने भी एंट्रीज आपने की है राउंड ऑफ के अंडर में वो सारी एंट्रीज आपको यहाँ पे शो होगी। हमने यहाँ पे दो एंट्रीज की थी, एक सेल की एंड परचेस की, तो दोनों एंट्रीज आपको यहाँ पे शो हो रही हैं एंड कितने कितने पैसे हैं वो भी आपको यहाँ पे शो हो रहे हैं। तो देखिए अगर आपको पर डे बहुत सारी एंट्रीज करनी पड़ती है, सेल की, परचेस की, बहुत सारे वाउचर्स बनाने पड़ते हैं, आपके पास शॉर्टेज ऑफ टाइम है, तो आप अगर चाहते हैं कि राउंड ऑफ का लेजर आपके वाउचर में सेट हो जाए तो वो भी आप सेट भी कर सकते हैं। ऑटो सेट भी हम इसको कर सकते हैं। गेटवे ऑफ टैली से आपको चार्ट ऑफ अकाउंट्स पे जाना है, एंटर प्रेस कीजिए एंड then उसके बाद वाउचर्स टाइप में आप जाइए। वाउचर्स टाइप में जाने के बाद आप जिस भी वाउचर में राउंड ऑफ को सेट करना चाहते हैं कर सकते हैं। हम सेल्स वाउचर में कर लेते हैं एंड then उसके बाद देखिए नेम ऑफ क्लास में आप एंटर प्रेस कीजिए। अब यहाँ पे आप राउंड ऑफ टाइप कर लीजिए। देखिए अब देखिए आपको यहाँ पे शो हो रहा है एक्सक्लूड्स दिस ग्रुप, तो यहाँ पे आपको एंड ऑफ लिस्ट कर देना है। एंड नेक्स्ट आपको शो होगा इंक्लूड्स दिस ग्रुप, तो जिस जिस ग्रुप में आपको चाहते हैं आप कि आपको राउंड ऑफ का ऑप्शन शो हो तो आप उस उस ग्रुप को आप यहाँ से चूज़ कर लीजिए। हम यहाँ पे चूज़ कर लेते हैं सन्ड्री डेटर्स, यानी कि सेल्स वाले सारे डेटर्स हमारे आ जाएंगे इसके under. And cash in hand, it means कि जो हम कैश में invoices बनाएंगे उसमें भी हमें शो होंगे। एंड बैंक अकाउंट्स, बैंक से रिलेटेड जो भी लेजर करेंगे उसमें हमें शो होंगे। Then default accounting allocation for all item in invoices, तो यहाँ पे आपको क्या चूज़ करना है, एल सी प्रेस करके आप यहाँ पे सेल्स वाला लेजर क्रिएट कर लेंगे। अंडर आपको सेल्स अकाउंट की क्रिएट कर लेना है एंड एंटर प्रेस करके आप यहाँ पे देखिए सबसे एंड में आ जाएंगे। एंटर प्रेस करके आप नीचे आ जाइए, देखिए आपको यहाँ पे एडिशनल अकाउंटिंग एंट्रीज यहाँ पे शो होंगी। तो यहाँ पे आपको एडिशनल जो आपको ऐड करना है वो आप यहाँ पे कर लेंगे। तो हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे राउंड ऑफ वाला ledger and then type of calculation में एज टोटल अमाउंट राउंडिंग, ये ऑप्शन हम सेलेक्ट करेंगे तभी हमारे वाउचर में जो राउंड ऑफ वाला ऑटो कैलकुलेट हो पाएगा। एंड उसके बाद देखिए राउंडिंग मेथड, तो यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे नॉर्मल राउंडिंग रखा है। राउंडिंग लिमिट को हम वन सेट कर लेंगे। इस टाइप से इस स्क्रीन को आप एक्सेप्ट कर लीजिए। तो हमने यहाँ पे सेटिंग कर ली है राउंडिंग ऑफ की। तो चलिए हमने जो सेटअप किया है उसका इम्पैक्ट हम देख लेते हैं। गेटवे ऑफ टैली से we press करना है एंड then आपको सेल्स वाउचर पे क्लिक करने के बाद देखिए हमने जो राउंड ऑफ का क्लास क्रिएट किया था, राउंड ऑफ सेलेक्ट करेंगे आप। राउंड ऑफ सेलेक्ट करने के बाद देखिए आपको नीचे यहाँ पे राउंड ऑफ शो हो रहा है। It means अब आपको राउंड ऑफ का लेजर सेलेक्ट नहीं करना है। यहाँ पे जो राउंड ऑफ का लेजर है वो ऑटो पिक है। यहाँ पे आप डेट चेंज कर लीजिए, पार्टी का नेम सेलेक्ट कर लीजिए। पार्टी का नेम सेलेक्ट करने के बाद देखिए आपको सारी डिटेल शो होगी। एंटर प्रेस कर लीजिए, नेम ऑफ आइटम पे आ जाइए एंड नेम ऑफ आइटम आप सेलेक्ट कर लेंगे, क्वांटिटी आप सेलेक्ट कर लीजिए एंड then rate आप फिल कर लीजिए। रेट फिल करते ही देखिए आपको शो हो रहा है जो राउंड ऑफ है ऑटो कैलकुलेट हो रहा है यहाँ पे।
माइनस में ये कैलकुलेट हो रहा है क्योंकि हमने यहाँ पे नॉर्मल राउंडिंग मेथड सेट किया है, तो यहाँ पे टेन पैसे लेस देन फिफ्टी पैसे है, इसलिए इसने टेन पैसे को माइनस कर लिया है। तो इस टाइप से आप ऑटो सेट कर सकते हैं राउंडिंग ऑफ के लेजर को। चलिए एक और एंट्री करके हम देख लेते हैं। यहाँ पे सेल्स वाउचर आपको सेलेक्ट कर लेना है एंड देखिए एंटर प्रेस करके आप नेम ऑफ आइटम पे आ जाइए। पार्टी की डिटेल आपको यहाँ पे शो होगी, एंटर प्रेस कर लीजिए एंड नेम ऑफ आइटम पे आने के बाद नेम ऑफ आइटम आप सेलेक्ट कर लेंगे एंड उसके बाद आपको क्या सेलेक्ट करना है, क्वांटिटी सेलेक्ट कर लेनी है। रेट देखिए मैं आपको पैसे में शो कर रही हूँ सो दैट मैं इसका इम्पैक्ट आपको शो कर सकूँ। देखिए राउंड ऑफ ऑटो कैलकुलेट हो रहा है। तो इस टाइप से अगर आपको पर डे बहुत सारी इन्वाइसेस बनानी पड़ती है, सेल्स हो, परचेज हो, कुछ भी हो, आप उसके वाउचर में जाके इस टाइप से सेटिंग कर सकते हैं, क्लास बना सकते हैं। एंड उसके बाद देखिए राउंड ऑफ का लेजर जो है वो आपको चूज़ नहीं करना पड़ेगा। इस टाइप से आप सेट करने के बाद आप अपना टाइम जो है वो सेव कर सकते हैं। इन द सेम वे अगर आप परचेज वाउचर में भी इसको सेट करना चाहते हैं राउंड ऑफ के लेजर को, तो आप कर सकते हैं। गेटवे ऑफ टैली से चार्ट ऑफ अकाउंट्स में जाना है, वाउचर टाइप में जाना है एंड उसके बाद देखिए परचेज वाला वाउचर आप ओपन कर लीजिए। एंड में आप चले जाइए, जो नेम ऑफ क्लास है यहाँ पे आप राउंड ऑफ टाइप कर लीजिए एंड देखिए एक्सक्लूड दिस ग्रुप्स, तो यहाँ पे आपको एंड ऑफ लिस्ट कर लेना है। इंक्लूड्स दिस ग्रुप, तो जिस जिस ग्रुप में आप इंक्लूड करना चाहते हैं राउंड ऑफ को उसको आप कर सकते हैं। हम सन्ड्री क्रिएटर्स में कर रहे हैं। एंड यहाँ पे देखिए सेकंड सेक्शन में एल्ट सी प्रेस करके आपको परचेज वाला लेजर क्रिएट कर लेना है अंडर परचेस अकाउंट के। एंड उसके बाद देखिए एंड वाले सेक्शन में राउंड ऑफ सेलेक्ट कर लीजिए एंड टाइप ऑफ कैलकुलेशन में एज टोटल अमाउंट राउंडिंग, तभी आपका जो राउंड ऑफ है वो ऑटो कैलकुलेट होगा। एंड राउंडिंग मेथड में normal rounding and round limit में वन कर लीजिए। इस टाइप से एक्सेप्ट करके हम सेट कर लेते हैं। गेटवे ऑफ टैली से वी प्रेस करके आप परचेज वाला वाउचर सेलेक्ट कर लीजिए। एंड देखिए हमने जो क्लास क्रिएट किया था राउंड ऑफ, वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। अब देखिए आपको यहाँ पे राउंड ऑफ का लेजर शो हो रहा है जो कि ऑटो पिक है। एंड इसके बाद सप्लायर्स इनवाइस नंबर सेलेक्ट कर लीजिए। पार्टी का नेम आपको सेलेक्ट कर लेना है जिस पार्टी से आपने परचेस किया है। नेम ऑफ आइटम में आइटम सेलेक्ट कर लीजिए, क्वांटिटी हम सेलेक्ट कर लेंगे एंड उसके बाद रेट हम सेलेक्ट कर रहे हैं पैसे में सो दैट हम आपको इफेक्ट शो कर सकें। यहाँ पे देखिए राउंड ऑफ ऑटो कैलकुलेट हो गया है फिफ्टी पैसे। तो इस टाइप से आप परचेस इनवाइस में भी सेट कर सकते हैं, राउंड ऑफ सेल इनवाइस में भी सेट कर सकते हैं, जिस भी वाउचर में चाहें आप उसमें सेट कर सकते हैं।
टैली से रिलेटेड, अकाउंट से रिलेटेड किसी भी टाइप की कोई भी कंफ्यूजन है आप मुझे कमेंट्स कीजिए, डेफिनेटली मैं उसका सोल्यूशन एंड रिप्लाई आपको दूंगी। एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेकआउट करना ना भूलिएगा। टैली से रिलेटेड एंड अकाउंट से रिलेटेड मैक्सिमम वीडियोस के लिंक वहाँ मैं प्रोवाइड कर दूंगी, आप चाहें तो उन सारे वीडियोस को जाके वॉच आउट कर सकते हैं। मेरे वीडियोस ईजी लैंग्वेज में होते हैं एंड ईजी टू रिलेट होते हैं, तो आप वॉच आउट कर सकते हैं वीडियोस को और ईजिली समझ सकते हैं। एंड आप मेरे चैनल को सर्च भी कर सकते हैं, Suman Education hub आपको सर्च करना है। एंड सबसे फर्स्ट जो वेरी फर्स्ट आपको डॉक शो होगा Suman Education hub का, उस पर आप क्लिक करेंगे तो आप मेरे चैनल पे पहुंच जाएंगे। मैंने अपने चैनल पे प्लेलिस्ट भी बना दी है, तो आप जाके प्लेलिस्ट को भी वॉच आउट कर सकते हैं। आई विश ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही है। अगर हेल्पफुल रही है तो आपको क्या करना है, छोटा सा काम करते हुए जाइएगा, मेरे चैनल को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा एंड मुझे प्लीज़ सपोर्ट कीजिए।
Thank you.